हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं तीर्थराज पुष्कर के बारे में, इतिहास के बारे में। ऐसा माना जाता है कि विश्व में ब्रह्मा का केवल एक ही मंदिर है जो यहाँ स्थित है। इस सरोवर की लंबाई चौड़ाई समान है। इसके चारों ओर बने बावन घाट इसके सौंदर्य को दुगना कर देते हैं। यहाँ की प्रकृति सुंदरता, धार्मिक वातावरण, मेले की चहल पहल धार्मिक श्रद्धालुओं के लिए स्वर्ग के समान है और बार बार अपनी ओर आकर्षित करती है। यहाँ आने वाला हर सेनानी दिव्य अलौकिक स्थान में रहकर अपने आप को भाग्यशाली महसूस करता है। इसे गायत्री वेद माता की जन्मभूमि भी माना जाता है। भगवान शिव सहित अन्य देवताओं की शक्तिपीठ भी यहीं है। कार्तिक शुक्ल पक्ष के अंतिम पाँच दिनों में जो कोई पुष्कर तीर्थ में स्नान पूजा करता है, उसे अवश्य ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसलिए चारों धर्मों की यात्रा करके यदि कोई पुष्कर झील में डुबकी नहीं लगाता है तो सारे पुण्य निष्फल हो जाते हैं। प्राचीन धारणाओं के अनुसार यह कहा जाता है कि सारे तीर्थ बार बार, पुष्कर तीर्थ एक बार। इसलिए tirtho ka Guru paanchva Dham एवं पृथ्वी का तीसरा नेत्र माना जाता है। इस छोटी सी नगरी में 500 से अधिक मंदिर है, लेकिन ब्रह्मा का चौदहवीं शताब्दी में बनाया हुआ गया मंदिर प्रमुख है। संगमरमर की बनी सीढ़ियों से ऊपर पहुंचकर मंदिर के गर्भगृह के ठीक सामने चांदी का कछुआ बना हुआ है। कछुए के चारों ओर फर्श पर सैकड़ों सिक्के जड़े हैं। रंगजी का मंदिर भी है। भगवान विष्णु का रूप माना जाता है रंगजी को। Savitri देवी का मंदिर है। Vidya ki devi Saraswati माता का भी मंदिर है। वे नंदी भी है। शुद्धता प्राप्ति की प्रतीक मानी जाती है और वह नदी भी है। यहाँ आने वाले लोग कहते हैं कि पुष्कर नगरी में जादू है जो लोगों को खींचता है। यहाँ एक ऐसा अनुभव होता है कि मौका मिले तो किसी भी हाल में चूकना नहीं चाहिए। यहाँ आने वालों को सब कुछ सुख भोग कर मोक्ष की प्राप्ति होती है। जब परमपिता ब्रह्मा से हुई भारी भूल, सृष्टि की रचना पर परमपिता ब्रह्मा जी ने यह सभी जानते हैं कि क्या आप यह जानते हैं कि एक बार ब्रह्मा जी से भी भारी भूल हो गई थी। एक ऐसी भूल जिसे उनकी पत्नी उन्हें रूठकर हमेशा के लिए उनका साथ छोड़कर चली गई। पत्नी के गुस्से के कारण आज सृष्टि की रचना करने वाले की पूजा सिर्फ पुष्कर में ही होती है।
दूर पहाड़ों की चोटी पर विराजती है Savitri, परमपिता ब्रह्मा की अर्धांगिनी। Savitri रूठी हुई है, नाराज है, यही वजह है। ब्रह्मा के मंदिर से बिल्कुल अलग पहाड़ पर अपना बसेरा बनाया है। आप सोचते होंगे कि क्यों नाराज है Savitri, क्यों अपने पति से अलग मंदिर में विराजती है। सृष्टि के रचना के लिए पुष्कर में यज्ञ का आयोजन किया। इस यज्ञ में पत्नी का बैठना जरूरी था, लेकिन Savitri को यज्ञ में पहुंचने में देरी हो गई। पूजा का शुभ मुहूर्त निकलने लगा, तब कोई उपाय न देखकर ब्रह्मा ने नंदनी गाय के मुख से गायत्री को प्रकट किया और उससे विवाह कर अपना यज्ञ पूरा किया। जब Savitri यज्ञ स्थल पर पहुंची तो वहां ब्रह्मा के बगल में गायत्री को बैठा देखकर क्रोधित हो गई और उन्होंने ब्रह्मा को श्राप दे दिया। Savitri का गुस्सा शांत नहीं हुआ, विवाह करने वाले पंडित को भी श्राप दे दिया। इतना भी दान, कितना भी दान मिले ब्राह्मण कभी संतुष्ट नहीं होंगे। गाय को भी कलयुग में गंध की खानी होगी और नारद को भी आजीवन कुंवारा रहने का श्राप दिया। क्रोध शांत होने पर पुष्कर के पास पहाड़ियों पर जाकर तपस्या में लीन हो गई, फिर वहीं की होकर रह गई। यहीं पर भक्तों का कल्याण करती है। पुष्कर तीर्थ धाम पुष्कर जी की अनोखी कहानी है। राजस्थान की Ajmer Shahar से 14 किलोमीटर दूर उत्तर पश्चिम में अरावली पहाड़ियों की गोद में बसा पुष्कर नाम का छोटा सा शहर भारत के प्रसिद्ध तीर्थ स्थानों में से एक है। तीर्थराज पुष्कर सभी तीर्थों में श्रेष्ठ माना गया है। सैर करने वालों का स्वर्ग देश विदेश में अपनी वश धाती तर्क आस्थाओं का मंदिरों में सरोवर के लिए चर्चित है। यह नगर दुनिया में अकेला एक ऐसा स्थान है जहां ब्रह्मा की पूजा की जाती है। पुष्कर की रचना कैसे हुई, इस बारे में अनेक कहानियां सुनी जाती है। पुष्कर का अर्थ है एवं ऐसा सरोवर जिसकी रचना पुष्प से हुई हो। पुराणों के अनुसार ब्रह्मा ने अपने यज्ञ के लिए एक उचित स्थान ढूंढने की इच्छा की। यहाँ एक कमल गिराया जो पुष्कर उसी से बना। एक और कथा के अनुसार समुद्र मंथन से निकले अमृत घट को छीनकर जब एक राक्षस भाग रहा था, तब उसमें से कुछ बूंदें इसी सरोवर में गिर गई। तब से यहाँ की झील का पानी अमृत के समान Swasthya vardhak Ho Gaya, जिसकी महान महिमा एवं अन्य रोगनाशक शक्ति के बारे में इतिहास में अनोखा उदाहरण है।
पुष्कर राज तीर्थ की अनोखी कहानी हमने आप लोगों को सुनाई। जो भी पुष्कर झील में डुबकी लगाते हैं, श्रद्धालु पूजा पाठ करते हैं, उनके सब रोग कष्ट दूर होने के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। हमें कमेंट करके बताएं हमारी वीडियो कैसी लगी, ताकि हम और भी आपके लिए ऐसी जानकारी वीडियो लेके आए। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें व वीडियो को लाइक करें और सबके साथ शेयर करें। धन्यवाद।